Hello friends, welcome back to positive approach. This is nitesh Bhardwaj. कैसे हो आप? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज जो है हम gp यानी geometric progression के ऊपर कुछ numerical करेंगे और देखेंगे कि कैसे जो है यह एग्जाम्पल जो है ये numerical जो है सॉल्व होते हैं। आइए तो बिना वक्त गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बिल्कुल आसान से शुरुआत करेंगे और थोड़े से टिपिकल की तरफ बढ़ेंगे। तो पहला एग्जाम्पल जो है, पहला numerical जो है हमारे पास क्या बोलता है, find twelfth term of GP whose eighth term is 192 and common ratio is 2। देखिए कितना इजी क्वेश्चन है, find twelfth term of GP। तो हमें पता है कि ट्वेल्थ टर्म gp में टी एन ए आर की power n minus one, A R की पावर ट्वेल्व माइनस वन, कितनी चाहिए हमें, टी ट्वेल्व चाहिए। तो कितनी आएगी, ए आर की power twelve minus one which is equal to A R की पावर इलेवन कितनी दी गई है, ये हमने क्या है निकालनी है। हुज एट्थ टर्म इज, तो टी एट कितना है, देखिए ए आर के पावर एट माइनस वन होगा, because which is equal to A R के power seven which is equal to one ninety two. ठीक है, आप देख रहे हैं जो हमें गिवन है वो हमने लिखना है। And common ratio, common ratio क्या होता है यहाँ पर आर, आर कितना दिया गया है, टू दिया गया है, और यह भी गिवन है, यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर देंगे टू, तो ए की वैल्यू आ जाएगी। देखिए A into R two raise to power seven which is equal to one ninety two, A which is equal to one ninety two divided by दो दो चार, दो आठ, दो सोलह, दो बत्तीस, दो चौसठ, दो एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस हो गए two raise to power seven. ठीक है, अब इसे काट देते हैं, two nine jar eighteen, two six jar twelve, two six jar twelve, two four jar eight, sixteen से काटते हैं, सोलह चौके चौंसठ, सोलह छः के छियानवे, दो दो चार, तीन दो छः, ए कितना आ गया हमारे पास, थ्री बाय टू आ गया। ए भी अब हमें पता है, आर भी हम पता है, ए आर की इलेवन हम बड़े आराम से निकाल सकते हैं, जो कि क्या होगा, टी ट्वेल्व होगा। तो टी ट्वेल्व जो हमसे पूछा गया twelfth term of GP which is equal to A R की पावर इलेवन, ए कितना है यहाँ पर थ्री बाय टू, आर कितना है two raise to power eleven, two के साथ एक पावर कट जाएगी, कितना आ जाएगा three into two raise to power ten which is equal to three into दो दो चार दो आठ दो सोलह दो बत्तीस दो चौंसठ दो एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस दो दो सौ छप्पन दो पाँच सौ बारह दो एक हज़ार चौबीस, two raise to power ten कितना होता है एक हज़ार चौबीस which is equal to four three jar twelve, three to jar six one seven zero three, तीन हज़ार बहत्तर। जो ट्वेल्थ टर्म होगी वो कितनी होगी थ्री थाउजेंड सेवेंटी टू। तो इस तरीके से जो हमने यह क्वेश्चन सॉल्व करना है।
नेक्स्ट एग्जाम्पल करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या बोल रहा है कि find the sum under root seven, under root twenty one, three under root seven, so on up to n terms. पहले तो आपको series देख के घबराना नहीं है, क्योंकि यहाँ पर अंडर रूट लग गया तो क्या हो गया, आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना। जो रूल है, जो मेथड है, उसी से जो है सॉल्व करना है। अब यहाँ पर देखिए ए कितना है, यहाँ पर अंडर रूट सेवन है, ठीक है, और कॉमन रेशो क्या होती है आर, वो क्या निकलेगी under root twenty one divide by under root seven, ठीक है, which is equal to under root twenty one को हम क्या लिख सकते हैं under root of seven into under root of three divide by under root of seven, which is equal to under root seven से अंडर रूट सेवन कैंसिल हो जाएगा, कितना आ गया अंडर रूट ऑफ थ्री। ए भी आ गया, आर भी आ गया अंडर रूट थ्री। अब एस एन का फार्मूला हमें पता है, जब आर जो है ग्रेटर देन वन होता है तो कितना होता है a into r raise to power n minus one divide by r minus one. A कितना है अंडर रूट सेवन है। देखिए कितना इजी क्वेश्चन है, अंडर रूट देकर घबराना नहीं है, जो हमें मेथड है, जो हमें पता है मेथड, उस मेथड को डायरेक्ट अप्लाई करना है। आर कितना है under root three raise to power n minus one divided by under root three minus one. अब आप ऑप्शन के ऊपर डिपेंड है कि ऑप्शन किस तरीके से पूछा गया है। वैसे तो आंसर यहाँ तक हो गया, अगर इसे और सिंप्लीफाई करना है तो रेशनलाइज कर दीजिए, कितना हो जाएगा under root three minus one divided by under root three plus one plus one, which is equal to under root seven into under root three raise to power n minus one into under root three plus one divided by under root three minus one a minus b into a plus b, a square minus b square, which is equal to three minus one which is equal to two. तो यह क्या आ जाएगा, यह आ जाएगा under root seven divided by two into under root three plus one bracket में three raise to power one by two multiply by n by two minus one. यह हमारा रिक्वायर्ड आंसर है। सिंप्लीफिकेट करेंगे इसको तो हमारा आंसर आ जाएगा, और ये डिपेंड करेगा ऑप्शन के ऊपर कि हमें कौन सी ऑप्शन जो है दी गई है। तो इस तरीके से जो है क्वेश्चन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और ये जितने भी क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन आपको आने चाहिए। तीसरा क्वेश्चन क्या है, summation I ranging from one to eleven two plus three raise to power k, evaluate करना है हमें। देखिए किस तरीके से होगा। समेशन का मतलब क्या होता है, सम होता है, हमें पता है यहाँ पर एस एन का फार्मूला लगेगा। और आई कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, माफ कीजिएगा यहाँ पर के होना चाहिए, k ranging from one to eleven, ठीक है। तो के कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, वन से लेकर इलेवन तक। तो सब्सटीट्यूट कीजिए वन बाय वन। अगर वन के वन लेते हैं तो कितना आएगा, two plus three plus k two लेते हैं two plus three raise to power square plus k three लेते हैं two plus three raise to power three up to so on कहाँ तक, two plus three raise to power eleven. अब आप देखिए Two plus two plus two up to so on eleven term plus three plus three square plus three cube plus so on कहाँ तक, three raise to power eleven. यह सम हमें निकालना है, बिल्कुल इजी है। तो यह कितना हो गया, टू मल्टीप्लाई बाय इलेवन हो गया, क्योंकि इलेवन बार जो है टू को ऐड करना है, प्लस यह देखिए यह क्या बन रहा है, सम ऑफ gp बन रहा है, जहां पर ए थ्री है और आर कितना है, अगेन थ्री है। तो इसका सम क्या आ जाएगा, ए इंटू आर की power n, three raise to power n कितना है यहाँ पर, इलेवन है, minus one divided by three minus one which is equal to twenty two plus three divided by two into three raise to power eleven minus one. तो यह जो है हमारे पास राइट आंसर आ गया। इस तरीके से जो है हमने क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, हमें जो है फॉर्मूला याद होने चाहिए और कैसे अप्लाई करना है हमें वो क्वेश्चन में आना चाहिए, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फोर है, आपको कोई डाउट होता है किसी क्वेश्चन में तो प्लीज कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। Find a GP for which sum of first two term is minus four. कोई gp निकालनी है जिसके पहली टू टर्म का जो सम है वो कितना दिया गया है, minus four, and fifth term is four time the third term, ठीक है। अब सम क्या दिया गया देखिए, मान लीजिए कोई टर्म ए वन और ए टू ले लीजिए, ठीक है। अब sum of first two term A one plus A two, sum of first two term कितना दिया गया है, माइनस फोर दिया गया है, ठीक है। And fifth term is four time the third term. Fifth term क्या होगी, ए आर की four which is equal to third term क्या होगी, four time its third term. Third term होगी ए आर की three minus one A R square. अब यहां से क्या निकलेगा हमारे पास, R square is equal to four, R is equal to plus minus two. दो केस निकल गए, एक आर हो गया प्लस का टू, एक आर कितना हो गया माइनस टू, ठीक है। अब आप देखिए जब आर प्लस टू है, ठीक है, हमसे क्या पूछा गया, फाइंड ए gp, हमने series निकालनी है whose sum of first two term is minus four. Sum of first two term कितना दिया गया है, माइनस फोर दिया गया। अब सम क्या होता है, अगर आर देखिए आर ग्रेटर देन है तो सम क्या होगा, एस एन कितना होगा, ए इंटू आर की power n minus one divided by R minus one, ठीक है। अब सम पूछा गया हमसे फर्स्ट टू टर्म का, वो कितना दिया गया है देखिए S two N two put कीजिए, A into two raise to power two minus one divided by one which is equal to कितना, माइनस फोर दिया गया है। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप चलना है तो क्वेश्चन जो है अपने आप सॉल्व होता है, ठीक है। अब इस यह क्या इंप्लाइज करता है, A into four minus one is equal to minus four, A is equal to A into three is equal to minus four.
यह क्या इंप्लाइज करता है, ए कितना आ गया माइनस फोर बाय थ्री। जब ए हमारे पास माइनस फोर बाय थ्री आ गया, आर यहाँ पर कितना है प्लस टू है, तो अब जो है हम gp निकाल सकते हैं। पहली क्या होगी माइनस फोर बाय थ्री, दूसरी होगी a r, a multiply by r वो कितना होगा minus four by three into two, तीसरी क्या होगी ए आर स्क्वायर। अब इजिली जो है आप gp निकाल सकते हो। सिमिलरली आर जब माइनस टू होगा वहां पर एस एन निकालना है, एस एन से ए की वैल्यू आ जाएगी और नेक्स्ट gp हमारी निकल जाएगी। तो इस तरीके से जो यह क्वेश्चन आपने सॉल्व करना है। क्वेश्चन देकर घबराना नहीं है, जो दिया गया होता है हमें वो लिखना है और ऐसे अप्लाई करना हमें आना चाहिए। यह तभी आएगा जब आप जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे। तो वीडियो को पूरी जरूर देखें। यह आगे वाले क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में जो है पूछे जाते हैं। हमारा फिफ्थ numerical है find the value of n. यह क्वेश्चन हमने एपी में भी किया था, आज जो हम इसको gp में कर रहे हैं। So that a raise to power n plus one plus b raise to power n plus one divided by a की n plus b की n may be geometrical mean between a and b। क्या बोल रहा है कि find the value of n की वैल्यू निकालनी है, जहां पर दिया गया है a n plus one plus b n plus one divided by a raise to power n plus b raise to power n किसके बराबर दिया गया है geometric mean between two term. Geometrical mean between two term कितना होता है under root of a b, और वहां पर ए एम था तो a plus b by two होता है। अगर वीडियो अभी तक नहीं देखी एपी वाली तो उन वीडियो को जरूर देखें। देखिए इसे हम क्या लिख सकते हैं ए बी की पावर वन बाय टू, जिससे हम लिख सकते हैं ए की power one by two B की पावर वन बाय टू। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, हमें एन की वैल्यू निकालनी है तो हमें सिंप्लीफाई सिंप्लीफिकेशन ही करनी है इसकी। तो यह कितना आएगा देखिए ए की एन प्लस बी की n multiply a raise to power one by two multiply b raise to power one by two which is equal to a की power n plus one plus b की power n plus one. Step by step चलना है हमें, क्वेश्चन अपने आप सॉल्व होता है। अब इसे मल्टीप्लाई कीजिए, जब बेस बराबर हो तो पावर क्या हो जाती है plus n plus one by two plus a की पावर एन मल्टीप्लाई बी की पावर वन बाय टू। अब इससे करिए दोनों को मल्टीप्लाई, बी की पावर एन मल्टीप्लाई ए की power one by two plus b की power n plus one by two multiply b की पावर हो गया which is equal to a की power n plus one plus b की पावर एन प्लस वन। जब हम ए की एन से दोनों को अप्लाई मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास ए की n plus one by two, माफ कीजिएगा यहाँ पर कितना आएगा साथ में बी की पावर वन बाय टू, कितना आएगा बी की पावर वन बाय टू।
यहाँ पर कुछ गड़बड़ी हो गई है, देखिए क्या, पहले जो हमने ए की एन से मल्टीप्लाई करना है तो कितना आएगा, ए की power n plus one by two multiply b की, ठीक है। अब बी की एन से हमने मल्टीप्लाई करना है तो हमारे पास यह टर्म जो है बीच वाली नहीं आएगी, हमारे पास कितना आएगा, प्लस बी की power n plus one by two multiply a की power one by two which is equal to this. माफ कीजिएगा यहाँ पर हमने जो मल्टीप्लाई थोड़ी सी गलत कर दी थी। अब यहाँ पर आप देखिए ए की टर्म को इस साइड ले आते हैं, बी की टर्म को उस साइड ले जाते हैं। ए की power n plus one by two into b raise to power one by two minus a की power n plus one which is equal to b की power n plus one minus a की power one by two b की power n plus one by two. अब देखिए कैसे सिंप्लीफाई करना है, हमने सिंप्लीफाई करना है। देखिए ए की power n plus one by two as it is लिखिए, प्लस बी की power one by two minus a की एन प्लस वन को हम क्या लिख सकते हैं, ध्यान दीजिए, ए की power n plus one by two plus one by two, क्योंकि हाफ प्लस हाफ कितना होता है, वन होता है, तो इसे हम ऐसे लिख सकते हैं। जब इसे हमने ऐसे लिख दिया तो इस पावर को हम क्या ऐसे लिख, इस टर्म को क्या हम ऐसे लिख सकते हैं, देखिए ए की पावर एन डॉट ए की power one by two plus one by two, क्योंकि जब पावर है जो बेस बराबर होता है तो पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। चलो इसको पूरा करके ही देख लेते हैं। Which is equal to b की पावर एन प्लस वन, इससे आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, ए की power one by two dot b की power n plus one by two. Similarly इस तरह इस साइड भी जो बी को इस तरीके से लिखिए, बी की power n plus one by two plus one by two, क्योंकि one by two plus one by two one होता है। अब देखिए ए की power n plus one by two cross b की power one by two minus a की power n plus one by two multiply a की पावर वन बाय टू। अगर बेस बराबर है तो पावर प्लस हो जाती है, which is equal to b की power n plus one by two multiply by b की power one by two minus a की power one by two multiply b की power n plus one by two. अब देखिए कॉमन क्या है, ए की power n plus one by two यहाँ पर कॉमन है, कितना आया, बी की power one by two minus a की power one by two which is equal to, यहाँ पर भी यह चीज कॉमन है हमारे पास, यहाँ पर कितना आ गया, बी की power one by two minus a की पावर वन बाय टू, इसके साथ यह वैल्यू कैंसिल हो गई, हमारे पास क्या बचा, ए की power n plus one by two is equal to b की power n plus one by two. बिल्कुल ईजी है, ए ओवर बी की power n plus one by two which is equal to, इस साइड वन था, वन को हम जो है लिख सकते हैं ए बी की पावर जीरो। अगर बेस बराबर है पावर भी इक्वल हो जाएंगी, तो एन यहां से कितना आ गया, माइनस वन बाय टू। तो इस तरीके से जो है आपको क्वेश्चन जो है सॉल्व करना है। आई होप यह क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number six. Question number six क्या बोलता है देखिए, the sum of two number is six time their geometrical mean. मान लेते हैं कोई नंबर क्या है, ए बी है। ये क्या बोल रहा है, the sum of two number is, इनका सम ले लेते हैं, six time of their geometric mean. Geometric mean क्या होता है, under root of A B. The number are in what ratio, ये जो नंबर है ए और बी ये किस रेशो में है, तो हमें क्या निकालना है, ए इज टू बी हमें निकालना है। देखिए इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ए प्लस बी बाय, हमने जो है इस तरफ ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला बनाना है। वो कैसे बनेगा, सिक्स को हम तोड़ देते हैं, two under root A B is equal to three. ध्यान से देखिए, सिक्स को हम क्या लिख सकते हैं, three multiply by two under root A B. Two under root A B को हम इस तरफ ले आए, थ्री हमने इस तरफ रहने दिया, ठीक है। ऐसा क्यों किया अभी आपको समझ आ जाएगा। यहाँ पर जो है कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो अब अप्लाई करना है। क्या करना है, कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो क्या होता है, A plus B plus two under root A B divided by A plus B minus two under root A B which is equal to three plus one divided by three minus one. Both side componendo dividendo apply किया। ऐसा क्यों किया, देखिए अब ये किसका फार्मूला बना, under root A plus under root B का whole square divided by under root A minus under root B का whole square which is equal to four by two which is equal to two by one. देखिए इस तरफ इस फॉर्मूले को स्क्वायर फार्मूला को बनाने के लिए जो है हमने यह सब किया। तो इसकी जब प्रैक्टिस करोगे तो आपको समझ जो है आ जाएगी अगर इस तरीके का क्वेश्चन आपको एग्जाम में आता है। अब देखिए टेकिंग रूट बोथ साइड, जब हम अंडर रूट लेंगे तो स्क्वायर खत्म हो जाएगा, ठीक है। जब स्क्वायर खत्म हो गया तो इस साइड कितना आ जाएगा, अंडर रूट ऑफ टू, ठीक है, अंडर रूट टू आ गया। अब अगेन अप्लाइंग कंपोनेंडो और डिविडेंडो, क्योंकि हमें जो है अंडर रूट ए भी खत्म करना है, हमें क्या चाहिए, A is to B. Again apply किया, कितना आ गया, under root A plus under root B plus under root A minus under root B divided by under root A plus under root B minus under root A minus under root B plus under root B which is equal to under root two plus one divided by under root two minus one. इस तरीके से जो कंपोनेंट और डिविडेंड अप्लाई करते हैं। अब देखिए बी के साथ बी कैंसिल, ए के साथ ए कैंसिल, कितना आ गया हमारे पास, यह आ गया two under root A divided by two under root B which is equal to under root two plus one divided by under root two minus one. Two के साथ टू कैंसिल हो गया। अब अंडर रूट खत्म करने के लिए हमें क्या करना है, स्क्वायर करना है, बिल्कुल ठीक। A divided by B square किया तो इस तरफ कितना आ गया, under root two plus one का whole square divided by under root two minus one का होल का स्क्वायर। तो यह हमारे पास रेशो आ गई, इसे और सिंपल कर लेते हैं। Two plus one plus two under root two divided by A square plus B square minus two A B which is equal to three plus Two under two divide by three minus two under two. तो ए इज टू बी कितना आ गया? Three plus two under two is to three minus two under two. तो देखिए कितना इजी क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। आप जब एक बार इसकी प्रैक्टिस करोगे तो आपको जो है क्वेश्चन अच्छे से अंडरस्टैंड हो जाएगा और आप इजीली जो है इस तरीके के क्वेश्चन को कर सकते हो। अगर मेरा पढ़ाया गया आपको अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा जो है शेयर करें और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। हमारा सेवन्थ numerical क्या है, देखिए, find the sum of series. Series क्या दी गई है? Five plus eleven plus nineteen plus twenty nine plus so on. देखिए यह ना एपी लग रही है ना यह gp लग रही है, यह है special series. क्या बोलते हैं इसे? Special series. अभी हम समझेंगे कि special series कैसे सॉल्व होती है, लेकिन special series करने से पहले कुछ जो है मैं आपको फॉर्मूलाज बताऊंगा, जो फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मान लीजिए सिग्मा एन है, where I ranging from one to n है हमारे पास, one plus two plus three plus four plus so on to infinity है, तो सो ऑन टू एन तक है, तो क्या होगा उसका? तो उसका जो फार्मूला होता है n into n plus one divided by two. अगर सिग्मा एन स्क्वायर हो हमारे पास I ranging from one to n, तो क्या फार्मूला होता है? N into n plus one into two n plus one divided by six. Similarly n cube हो हमारे पास तो कितना होता है? N into n plus one divided by two का होल स्क्वायर। ये कुछ फार्मूले हैं जो special series के हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये series है one plus two plus three plus so on to n, और ये कौन सी series है? One square two square three square so on to n square. और ये कौन सी series है? वन की cube two cube three cube so on to n cube. तो यह फॉर्मूला जो आपको याद होने चाहिए, इससे भी जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, अब देखिए इस क्वेश्चन को हमने कैसे सॉल्व करना है। ना हमें ये एपी लग रही है ना यह gp है, तो इस तरह के क्वेश्चन को ठीक है हमें सम निकालना है, इसको एस एन ले लेते हैं। अब देखिए एस एन अगेन मैं इसी series को लिखूंगा, लेकिन कैसे, ध्यान दीजिएगा। देखिए five plus eleven plus nineteen plus twenty nine plus so on plus n minus one plus n, ठीक है, एन तक, एन से पहले वाली टर्म एन माइनस वन होगी। अगेन देखिए इसी series को मैं यहाँ पर कुछ नहीं लिखूंगा, यहाँ पर लिखूंगा five plus eleven plus nineteen plus so on plus, तो यहाँ के नीचे कितना आएगा एन माइनस टू, क्योंकि एक टर्म आगे लिख रहे हैं हम, एक टर्म आगे लिख रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर जीरो लिख लीजिए, मान लीजिए जीरो लिख लिया, एक टर्म आगे लिख रहे हैं, plus n minus one plus n. ठीक है, अब इन दोनों टर्म को इस टर्म से इस टर्म को क्या करना है, सबट्रैक्ट करना है। यह बिल्कुल अलग series है तो ध्यान से देखिए। S n minus S n कितना हो गया, जीरो, फाइव से जीरो गए फाइव प्लस इलेवन से फाइव गए सिक्स प्लस नाइनटीन से इलेवन गए एट, प्लस नाइनटीन से ट्वेंटी नाइन से नाइनटीन गए टेन, प्लस सो ऑन, प्लस देखिए कितना आएगा n minus one minus n, ठीक है, और लास्ट में कितना आएगा हमारे पास, एन आएगा, ठीक है, एन माइनस वन टर्म आएंगे हमारे पास। अब देखिए क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। फाइव, ठीक है, हम क्या निकाल रहे हैं एस एन, फाइव प्लस यह कौन सी series बनी अंदर देखिए, six plus eight plus ten plus so on to n minus one. अब जब आप देख रहे हैं कि यह series तो यहाँ पर ही खत्म हो गई एन माइनस वन टर्म तक, प्लस एन भी बच गया, ये भी माइनस करते हैं, माइनस कितना आ जाएगा, एन आ जाएगा, ठीक है। अब आप ध्यान से देखिए फाइव प्लस यहाँ पर ए कितना है, यहाँ पर ए एन निकालना है हमने, इसकी एनथ टर्म निकालनी है, ठीक है, क्या निकालनी है हमने, इसकी एनथ टर्म। तो ए एन का फार्मूला कितना होता है, a plus n minus one into d, ठीक है। यहाँ पर दिया गया है सम, तो एस एन कितना होगा, n by two, two a plus n minus one into d, और एन कितना है यहाँ पर, एन माइनस वन है, तो कितना आ गया, ध्यान दीजिए, n by two, n minus one by two, two a, two into six plus n minus one minus one into d, d कितना है six two minus nth term, which is equal to five plus n minus one divided by two into six two jar twelve plus n minus two into two minus n. बिल्कुल इजी है देखिए, इसके बाद बस स्टेप बाय स्टेप चलना है हमें। Five plus n minus one into twelve plus two n minus four divided by two minus four, ठीक है। अब ध्यान दीजिए आगे, which is equal to five plus, अब इसको भी जो है ओपन कर दीजिए। ओपन करने के बाद हमारे पास कितना आ जाएगा, देखिए n minus one into two n plus eight divided by two minus four, which is equal to five plus n minus one, यहाँ से टू कॉमन ले लेते हैं, n plus four, two common ले ले, टू के साथ टू कैंसिल हो गया, minus four, which is equal to कितना आ गया हमारे पास, फाइव माइनस फोर कितना हो गया, वन हो गया, ठीक है। तो कितना आया हमारे पास देखिए, n minus one into n plus four plus one, which is equal to n square plus four n minus n minus four plus one, ठीक है। यह कितना हो गया, इसे मैं इधर लिख रहा हूं, which is equal to n square ये कितना था, n square plus four n minus n plus three n minus four plus one minus four plus one minus three. तो यह जो है हमारे पास रिक्वायर्ड सम आ गया। अब हमने एस एन निकालना है तो इसका सिग्मा करना है, समेशन लगा दिया तो यह कितना आ गया, summation of n square plus three summation n minus three. अब एन स्क्वायर का फॉर्मूला हमें आता है, एन का फॉर्मूला हमें आता है, तो इस तरीके से जो हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। माफ कीजिएगा, यहाँ पर हमने देखिए क्या गलती की, जब हम एन लेकर चले थे तो हमने यहाँ पर इसका जो है फोर बना दिया है, तो यह एन होगा, यह एन होगा और यह एन इस साइड आ जाएगा, क्योंकि हम अभी एनथ टर्म निकाल रहे हैं। इस साइड जीरो था तो माइनस एन प्लस जीरो कितना आ गया, एन आ गया। यहाँ पर कितना आ जाएगा, एन आ जाएगा। और तो जब जो है यहाँ माइनस नहीं होगा तो यहाँ पर कितना आएगा, प्लस वन आएगा। कितना आएगा हमारे पास, प्लस वन आएगा। अब हमने जो है एस एन निकालना है, किस टर्म का, इन एनथ टर्म का, ठीक है। जब एस एन निकाल दिया, अब यहाँ पर यह फार्मूला अप्लाई कर देना है। तो इस तरीके से जो है हमारा क्वेश्चन होना था। आई होप आपको जो है अच्छे से समझ आ गया होगा। इस तरीके से जो हमने ये सारे क्वेश्चन करने हैं। ये हमारा था सेवंथ एग्जाम्पल। हम अब अगला एग्जाम्पल करेंगे, एट्थ एग्जाम्पल, जो भी जो है special series पर ही आधारित है। इससे भी जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आइए देखते हैं कैसे क्वेश्चन जो है सॉल्व होगा। क्वेश्चन नंबर एट है। एट क्या बोल रहा है कि find the sum of n term of series whose nth term is this. Nth term क्या दी गई है हमारे पास, n into n plus three, ठीक है। यह क्या हो गया, n square plus three n. अब हमसे पूछा गया फाइंड द सम। जब हमने इसका सम निकालना है तो देखिए कैसे होगा, sigma n square plus three n which is equal to sigma n square plus three sigma n. इसके फॉर्मूले अभी हमने पढ़े। एन स्क्वायर का क्या होता है, n into n plus one into two n plus one divided by six plus three into n into n plus one divided by two. बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। अब ठीक है, अब इसका एलसीएम ले लीजिए, कितना आएगा एलसीएम, सिक्स आ जाएगा। कितना आया, n into n plus one into two n plus one plus three time n into n plus one, two three jar six, three three jar nine, n into n plus one. ठीक है, अब यहाँ पर कॉमन क्या है, देखिए n into n plus one common आ गया हमारे पास, ब्रैकेट में कितना आ गया, two n plus one plus nine divided by six. तो यह जो है हमारा रिक्वायर्ड सम है और ये डिपेंड करता है कि ऑप्शन हमारे पास क्या दिए गए होंगे, उस तरीके से जो है हमने क्वेश्चन को जो है सॉल्व करना है। आई होप मेरा द्वारा पढ़ाया गया आपको क्वेश्चन जो है अच्छे से समझ आ गए होंगे। फिर भी कोई डाउट होता है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे जरूर बताएं और मेरे चैनल positive approach को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।